तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि इंडियन गैस की आउनलाइन बुकिंग हम कैसे कर सकते हैं इंडियन गैस के एप्लिकेशन के थुरू तो इसके लिए आप अपने गूगल प्ले स्टोर में जाएंगे वहां सर्च में टाइप करेंगे इंडियन ओइल इंडियन ओइल तो यह आप देख सकते हैं आपके पास पहला अप्शन है इंडियन ओइल उन इस पे क्लिक करेंगे और इसे इंस्टॉल कर लेंगे यह आप पहले डाउनलोड करेंगे इसे फिर इंस्टॉल होगा और उसके बाद आपको बताते हैं किस तरह से आप अपना ऑनलाइन गैस की बुकिंग कर सकते हैं कई छोटे शहरों में गैस की डिलिवरी के लिए अलग से चार्ज लिया जाता है जो की गलत है अब आप अपने गैस की बुकिंग ऑनलाइन करें और ऑनलाइन ही उसकी पेमेंट कर दें और आपकी डिलिवरी आपके घर पर कर दिया जाएगा बिना किसी एक्स्ट्रा तो आप इसे यूँ ओपन कर लेंगे ओपन करने के बाद अलाव करेंगे यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा सबसे पहले आपको लॉग इन करना है तो आप ये इन्रॉल नाउ इस पे क्लिक करेंगे इस पे क्लिक करने के लिए अगर आप फर्स टाइम इस application को use करने जा रहे हैं तो पहले आप sign up करेंगे sign up करने के बाद यहां आप registered mobile number जो आपका gas agency के साथ registered हो number डालेंगे अपने email ID डालेंगे यहां पर नाम यहां पर first name यहां पर last name यहां पर I agree और register पर click कर देंगे जैसी register पर click करेंगे आपका registration हो जाएगा उसके बाद आपको login करना है login करने के लिए login करने के लिए आप फिर से इस home page पर आ जाएंगे वापस फिर enroll now पर click करेंगे यहां पर आपके पास login का option होगा login पर click करेंगे उसके बाद यहां पर आप अपना मोबाइल नमबर डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे जो आपने बनाया है मोबाइल नमबर और पासवर्ड डालने के बाद Login Now पर क्लिक कर देंगे जैसे आप Login करेंगे तो आपको इस तरह का Interface देखेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं आप सिलेंडर कर सकते हैं अपना सिलेंडर यहां से order कर सकते हैं कोई complaint आपको register करना हूँ यो कोई support चाहिए आपको तो इस option का यूज कर सकते हैं customer support का यहाँ पर call us यहाँ पर आप call भी कर सकते हैं इन्दियन ओल को directly तो अगर आपको अपना gas book करना है तो order cylinder पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके एजेंसी का नाम दिखेगा और यहाँ पर delivery charges देख सकते हैं आप के normal delivery charges के लिए कोई भी extra charge नहीं देना होता है गाओं में कस्बों में delivery करने वाले लोगों से 100-100 रुपे तक extra charge लेते हैं जो की गलत है इसके लिए आप complaint कर सकते हैं आप online payment कर दें और आपके घर पे cylinder deliver हो जाएगा बिना किसी extra charge के अगर कोई extra charge मांगता है तो आप उससे return में मांग सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर price दिखा रहा है 899 रुपे 50 पैसे का cylinder पड़ेगा यहाँ पर option है आपका order now इस पर click करेंगे जैसी आप इस पर click करेंगे आपका order successfully place हो चुका है अब इसकी payment आप यहाँ पर online कर सकते हैं I agree and pay now पर click करेंगे जैसी इस पर आप click करेंगे आपके पास यहाँ पर pay now का option दिखेगा और amount दिखे रहा है कि कितना आपको pay करना है आप pay now पर click करेंगे यहाँ पर आपको payment option choose करना है यह दो payment option है यानि यह payment gateway है जिसका use करके आप payment कर सकते हैं मैं इसका use करता हूँ इसे choose कर लेंगे हम और pay now पर click करेंगे जैसी pay now पर click करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर यह इतनी payment हमें करनी है next पर आप click कर देंगे next पर click करने के बाद pay now का option होगा pay now पर click करेंगे अब आपको यह payment gateway पर ले जाएगा यहाँ पर आप payment अपने credit card से कर सकते है ATM card से कर सकते है net banking से कर सकते है या किसी wallet से कर सकते है अगर आप अपने ATM card से करना चाते है तो debit card पर click करेंगे यहाँ अपना card number डालेंगे यहाँ पर अपना expiry और आपके card के पीछे 3 digit का इस तरह का यहाँ पर आप देख सकते है इस तरह का आपका CVV पर्मों का वो यहाँ डालेंगे और पेनाओ पर click करेंगे जैसी पेनाओ पर click करेंगे आपके mobile number पर एक OTP आएगा उस OTP को आप enter करेंगे तो आपकी payment online हो जाएगी और आपका cylinder आपके घर पर deliver कर दिया जाएगा तो जैसी आपका cylinder book हो जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी booking reference number यह नीचे show कर रहा है और इसका status अभी open है तो यह आप देख सकते हैं यह आपका जो order है वो book हो चुका है और अब यह आपको deliver कर दिया जाएगा तो इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon पर press करना ना भूले और अगर Facebook page पर देख रहे हैं तो page को like and share करें Thank you